Hello Guys, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मजे में होंगे। इस वीडियो का बेसिक मोटिव है, हम डिस्कस करने वाले हैं कि articleship के लिए resume कैसे बनाएँ। देखिए, सबसे पहले मैं आपको दो तीन बातों को ब्रीफ कर देना चाहता हूँ, जिन बातों का बिल्कुल माइंड में सेट कर लीजिए। फर्स्ट, resume एक ऐसी चीज है जो पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। आ, कुछ आपको एक्सपीरियंस पीपल मिलेंगे जो आपको बोलेंगे इसमें हल्की सी मॉडिफिकेशन कर दो, तो कभी भी खुद पर डाउट मत करना कि आपने जो पहले resume बनाया वो आपने गलत बना दिया। नहीं, हर एक पर्सन की अपनी जजमेंट होती है, वो अपनी जजमेंट के अकॉर्डिंग अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपके सेक्शन में वो वीकनेस है, आप उसको इंप्रूव कर दीजिए। अगर आपको लगता है नो डाउट आपका ठीक है, तो आप उसको ऐसे रख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। सेकंड, resume के ऊपर एक भी रुपये लगाने की कोई जरूरत नहीं है। लिंक्डइन पे, यूट्यूब पे बहुत सारे रिसोर्सेज फ्रीली अवेलेबल है, तो don't waste your parents money. Third, जो फॉर्मेट मैं अभी डिस्कस करने वाला हूँ वो फॉर्मेट आपका big four, top ten, twenty, mid size, small size हर जगह एक्सेप्टेड है, क्योंकि इन फर्म्स के खुद के फॉर्मेट नहीं है। तो आप जो भी फॉर्मेट लेके जाओगे वो ये एक्सेप्ट कर लेंगे, बस उसके अंदर बेसिक डिटेल्स फिल होनी चाहिए। चलिए अब डिस्कस करते हैं उस फॉर्मेट को। देखिए, फॉर्मेट है, इस बात का ध्यान रखना कि articleship के लिए मेरा फॉर्मेट सिर्फ एक पेज का होना चाहिए, एक से ज़्यादा होते ही आपका resume सेलेक्ट ना सेलेक्ट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। पहला क्या है, आपका फ़ोन नंबर, आपका नेम आ गया, सॉरी नेम के बाद आपका फ़ोन नंबर, फिर ईमेल आईडी, लिंक्डइन। लिंक्डइन में आप एक चीज़ याद रखना, अपना यूआरएल जब भी ऐड करोगे तो अपना यूआरएल ऐड करने के बाद यहाँ पे अपना कुछ ये स्पेस दबा दिया, कुछ इस तरीके से कर देना ताकि वो आपका लिंक जनरेट हो जाए। और लिंक्डइन का यूआरएल ज़्यादा लॉन्ग नहीं होना चाहिए, जिससे आपका स्पेस की काफ़ी दिक्कत आएगी इशू। तो उस स्पेस का थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है। और हमने उसके जैसे मैंने यहाँ पेस्ट किया, इसको एंटर कर दिया, अभी ये यूआरएल बन गया। अगर मैं इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करूंगा, देन क्लिक करते ही मेरा लिंक्डइन ओपन हो जाना चाहिए। फिर आते हैं हम एड्रेस। एड्रेस पे कहीं जाने क्या करते हैं, अपने घर का नंबर लिख देते हैं, टू सेवेंटी सेवन ए, या अपना वो लिख दिया, फिर अपनी सिटी लिख दी, फिर स्टेट लिख दिया। देखो इतना एक्यूरेट जाना है चले जाइए, वैसे नीड भी नहीं होती, सिर्फ मैं सिटी और स्टेट मेंशन कर सकता हूँ। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप सब चीज़ें मंगवा ली जाएगी। फिर आते हैं करियर ऑब्जेक्टिव पे। ये मैंने करियर ऑब्जेक्टिव बड़ा सिंपल लेमन लैंग्वेज में मेंशन किया था, बट हाँ हम इसको चेंज कर सकते हैं। कैसे? आजकल चैट जीपीटी से सब काम होता है, तो चैट जीपीटी पे एक सिंपल ये लिखिए, I want to do CA articleship in जिस डोमेन में जाना है। अभी जैसे मैंने स्टैट्यूटरी डोमेन का निकाला है, career objective for CV maximum three four lines mention कर देना, वरना आपको काफी लॉन्ग जनरेट करके दे देगा। With strong and simple keywords, keywords जरूर मेंशन करना जिससे आपके सीवी एटीएस में स्कैन हो सके। अब ये आगे इसने जैसे ये दिया था CA articleship statutory domain to apply financial acumen, compliance आ गया आपका, टैक्स रेगुलेशंस आ गया, लीगल फ्रेमवर्क आ गया, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग आ गया। ऐसे ही जिस जिस डोमेन में जाना है, स्टैट्यूटरी ऑडिट हो गया, internal direct tax, indirect tax, merger and acquisition, तो ऐसे पांच छह निकाल के रख लेना और हर एक को अलग अलग resume का पीडीएफ का नाम दे देना। लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि पीडीएफ का नाम कैसे रखना है, तो उस तरीके से आपको मिल जाएगा।
चलिए बाद में आगे आते हैं एजुकेशन सेक्शन। एजुकेशन में देखो आप फ्रेशर हो, आपके पास अगर कोई इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस नहीं है, कोई आप पे ट्रांसफर केस नहीं हो, तो आप ये फॉलो करना, सिर्फ चार कॉलम रखना। उसके अंदर आपका पहले आ गया, अगर आपने अलग अलग ग्रुप दिए तो अलग अलग लिखो, अगर दोनों एक साथ दिए CA इंटरमीडिएट ब्रैकेट में बोथ ग्रुप्स, ICAI जिस अटेम्प्ट में दिया उस अटेम्प्ट को मेंशन करो, फिर मार्क्स कर दो। और परसेंटेज लिखना मैंडेटरी नहीं है, अगर लिखना चाहो तो लिख सकते हो, कुछ इतना इशू नहीं है। तो इसी के साथ अपनी एजुकेशन का मेंशन कर सकते हो। फिर अब आपके resume में क्योंकि कोई एक्सपीरियंस नहीं है, नीचे खाली रहेगा, तो मैंने नीचे अचीवमेंट्स में एग्जाम्पशन का कॉलम डलवा दिया है कि स्कोर एग्जाम्पशन इन जिस जिस सब्जेक्ट में आई है। अब इस चीज़ का एक चीज़ का ध्यान रखना, कई जने क्या करते हैं, ये I S S M short form में लिख देंगे, एफ एम ई को शॉर्ट फॉर्म में लिख देंगे। अब लेट्स सपोज मेरे हाथ में resume आ गया, मेरे को नहीं पता एफ एम ई को था क्या, क्योंकि मेरा टाइम में नहीं था, लेट्स सपोज तो नहीं था, तो ये कंट्रोवर्सी क्रिएट करता है। तो इसकी जगह एफ एम को फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर दो और यहाँ पे पूरा नाम लिखो जो ICAI यूज करता है। ICAI अकाउंट्स को अकाउंटिंग यूज करता है, जैसे कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग होता है, कॉस्टिंग नहीं होता। तो इस तरीके से यहाँ पे फुल फॉर्म लिखिए। सर्टिफिकेशन पे अभी मैंने दो बेसिक मेंशन कर दिया। इसके अलावा यदि आपने कोई कोर्स किया वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। आईटी स्किल्स जो आपने आईटीटी में किया है, Excel, Word, PowerPoint, MS Access भी किया होगा, टैली ईआरपी हो गया, आईडी हो गया, तो आप उस सबका मेंशन कर सकते हैं। फिर अब आता है basic knowledge of various provision given under accounting standard आ गया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपने रीड क्यों है, कंपनी लॉ आ गया, income tax act 1961, standard on auditing, CGST act, तो आप इसका मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर फाइनेंशियल में जाना है तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी मेंशन कर देना अच्छा रहेगा, क्योंकि इनके आपको नॉलेज है ही है। सॉफ्ट स्किल्स मैंने अपनी तरफ से मेंशन करके दी दी है और ये भी काफ़ी अच्छी है, और इस फॉर्मेट को मैंने खुद अपने टाइम में यूज़ किया था। Good communication skills, curious to learn, hard working, dedicated, effective time management skills. अब पहले पीछे से मैंने एक सीवी चेक किया, उस उन्होंने लिखा था गुड मैनेजमेंट स्किल्स। अब मैनेजमेंट स्किल्स पढ़ के मैंने उनसे क्वेश्चन किया, भाई आपके पास मैनेजमेंट स्किल्स किस चीज़ की है, टाइम की, टीम की, कैसी मैनेजमेंट? कह रहा है कि मेरे पास टीम मैनेजमेंट स्किल्स काफ़ी अच्छी है। तो मैंने कहा सीवी एक ऐसी चीज़ होती है जिसको पढ़ के मेरे माइंड में क्लैरिटी आएगी, ना कि क्वेश्चंस आएंगे। अगर आपको कुछ भी पॉइंट में लग रहा है कि इसको पढ़ के मेरे माइंड में क्वेश्चंस आ रहा है, उसको तुरंत रिमूव करो, डिलीट करो। फिर पर्सनल डिटेल्स आ गया। अ, एक मिनट, मैंने यहाँ पे एक लाइन ज़्यादा ले ली थी तो उसके कारण नीचे चला। मेरा सीवी एक पेज से ऊपर नहीं जाना चाहिए, मैंने आपके बात बार बार बोल रहा हूँ, और अभी काफ़ी स्पेस है। फादर नेम आ गया, लैंग्वेज आ गया, डेट ऑफ बर्थ, हॉबीज। अब हॉबीज में क्या करते हैं, कई जने लिख देते हैं I like reading newspaper, to be updated with the current affairs. इसकी जगह रीडिंग न्यूज़पेपर। resume में कभी भी लॉन्ग पैराग्राफ नहीं आएंगे, लॉन्ग सेंटेंस नहीं आएंगे। एक दो तीन, तीन वर्ड लिखा, बात खत्म। और वो थ्री वर्ड्स आप चैट जीपीटी से जनरेट कर सकते हैं। अब आइए मैं आपको बताता हूँ कि लोग कैसे पैसे जनरेट करते हैं सीवी रिव्यू करके। अब कैरियर ऑब्जेक्टिव ये लेमैन है, वो क्या कहेंगे, आप चैट जीपीटी पे जाइए, ये लिखिए, इससे आपका वो आ जाएगा, फिर आप उसको कॉपी पेस्ट करिए। ये काम आप खुद भी कर सकते हैं, फ्री में भी कर सकते हैं। लिंक्डइन का यूआरएल कहीं जाने सिर्फ कॉपी पेस्ट मार के छोड़ देंगे, उसका यूआरएल जनरेट नहीं होता। इसमें स्पेस दीजिए या एंटर कीजिए, जैसे यूआरएल जनरेट हो जाए फिर वो क्लिक करते आपका लिंक्डइन ओपन हो जाएगा।
अब यहाँ पे गलती क्या होती है, अब भाई एग्जाम्पशन में शॉर्ट फॉर्म मेंशन कर दी, वो कहेंगे फुल फॉर्म लिख दो। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कोर्स की जगह आईटीटी कोर्स लिख देंगे, ओरिएंटेशन कोर्स की जगह ओसी लिख देंगे। शॉर्ट फॉर्म कभी भी यूज नहीं करनी है भूल के भी। अब हम सेकंड फॉर्मेट को डिस्कस करने वाले हैं, जिन्होंने कुछ इंटर्नशिप की है और जिनके या वो ट्रांसफर केस है। वही सेम चीजें आ गई, लिंक्डइन, एड्रेस, कैरियर ऑब्जेक्टिव आप लिखना चाहो लिख सकते हो, नहीं लिखना चाहो तब भी, क्योंकि कैरियर ऑब्जेक्टिव सिर्फ हम फर्स्ट टाइम यूज करते हैं जब हम नई स्टार्टिंग करते हैं जर्नी की। फिर ये सेम आ गया। अब मैंने इसके अंदर एक परफॉर्मेंस का कॉलम ऐड कर दिया, क्यों? क्योंकि पहले फॉर्मेट में अचीवमेंट्स में नीचे ले गया था, बट अगर आप एक्सपीरियंस लेके आएंगे तो आपके resume में स्पेस नहीं रहेगा। और पहले छः सात, अ, दो साल तक के cv को आप एक पेज पे रख सकते हैं बड़े इजीली क्रिस्प करके। अब यहाँ पे आप लिख दीजिए, ये नहीं लिखना one two three exemption, score exemption in subject के नाम लिखिए, छोटा पड़े मार्क्स को छोटा कर दो। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की जगह सीधा icai कर दिया। ऐसे सब में icai करिए और ये भी थोड़ा छोटा हो जाएगा, तो इनको तो हल्का हल्का छोटा कर करके इसको काम चला लीजिए। फिर एक्सपीरियंस सेक्शन और इंटर्नशिप, आर्टिकल असिस्टेंट, फर्म का नाम, फर्म किस स्टेट में है, किस मंथ से। अगर आप अभी let's suppose आपने खत्म कर दिया तो यहाँ पे वो मंथ लिख देना या प्रेजेंट कर देना। फिर अब यहाँ पे मिस्टेक क्या होती है, कहीं जने लिख देते हैं filed GST returns, income tax returns, एक लाइन में लिखेंगे I am article assistant in this firm from four months and filed GST return, income tax returns, जो कि टोटली गलत, गलत होता है और नेगेटिव इंप्रेशन लेके आता है। पहले आप ऐसे लिखोगे आर्टिकल असिस्टेंट, यहाँ से आपका क्लियरली काउंट हो जाएगा, आप तीन महीने रहे हो, चार महीने रहे हो। फिर एक्सपीरियंस सेक्शन में फाइल्ड जीएसटी रिटर्न्स आप मेंशन कर सकते हैं आपने कौन कौन से रिटर्न भरी है, वन टू थ्री भी कौन सी रिटर्न फाइल की है, किस इनकम ग्रुप वालों की, अ, किस इंडस्ट्री की फाइल की है, कितने कितने रिटर्न्स है अभी, five thousand to five lakh, five thousand to five crore, उस क्राइटेरिया को मेंशन कर सकते हैं। सेम विद इनकम टैक्स, अगर आपने जीएसटी में कुछ रिफंड इनिशिएट किया है तो उसको चैट जीपीटी पे जाइए, वहाँ से रोटेट कीजिए कि मैंने एक कस्ट, अ, क्लाइंट का टू थाउजेंड का जीएसटी रिफंड इनिशिएट कराया, तो वो आपको बड़ा अच्छा जनरेट करके देता है। मुझे इसको cv में मेंशन करना है, दो लाइन में कैसे मेंशन करूँ। अब आपने चैट जीपीटी को लिमिट में रखिए टू थ्री लाइन्स, तो आपका अच्छा क्लियर आइडिया मिलेगा, तो आपका एक्सपीरियंस आ जाएगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, रेगुलर कॉलेज हो, इंटर्नशिप है, तो आपकी क्या पोजीशन थी, आप हेड थे, ट्रेजरी में थे, किस चीज़ में थे, किस कंपनी में थे, कब से कब तक काम किया और उसके अंदर क्या रोल मॉडल। आप इसमें ध्यान रखना, दो चीज़ों का मेरा बहुत जरूरी है, आप फाइनेंशियल या नॉन फाइनेंशियल इंपैक्ट को जरूर डालना। जो काम आपने किया है, टीम लीड किया है, टीम लीड से मेरा बहुत इंप्रेशन पड़ता है, या मैंने किसी नॉन, नॉन कंप्लायंस को पकड़ा है उस कंपनी के, नॉन कंप्लायंस को कंपनीज बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती है। अगर आपने किसी में फाइनेंशियल इंपैक्ट डाल दोगे तो आपके resume में पांच चांद लग जाएंगे। तो वही चीज़ें होती है। यहाँ पे कोर्स आ गया, इसमें आप साथ साथ में ये, ये लिख सकते हैं आईटी टेक्निकल स्किल्स में कि अब आपके पास टैली, अ, टैक्स के सॉफ्टवेयर की नॉलेज होगी, जीएसटी के पोर्टल्स की नॉलेज होगी। वैसे आपने अब काफ़ी काम कर लिया तो आपका पोर्टल्स की हो गया, अब उनको भी ऐड कर सकते हैं।
और इनमें से जो आपके यूज़ नहीं हो रहे और आपको लगता है कि आने वाले टाइम में मेरी जॉब में ये भी यूज़ नहीं होंगे, तो आप उनको रिमूव कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। सॉफ्ट स्किल्स आ गई, इसमें आप ये भी लिख सकते हैं कि अब मेरे को क्लाइंट रिलेशनशिप मेंटेन करना आता है या कुछ इस तरीके के। एक वर्ड होता है एजिलिटी, एजिलिटी को ऐड कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि मतलब मैं सीखने के लिए हमेशा तैयार रहता हूँ। फिर यहाँ पे मेरी हॉबीज आ गई, सेम आ गया। तो इस तरीके से आप अपने resume को क्रिस्प, क्लियर, एकदम बेटर तरीके से रख सकते हैं। और प्लीज़ अपने आप को कॉन्फिडेंट रखना, और ये resume एकदम बेस्ट है, इस बात की मैं गारंटी तो क्या आपको ओपनली बोल रहा हूँ कि इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फॉर्मेटिंग अपनी ठीक रहना। अब वर्ड से पीडीएफ कन्वर्ट करोगे कई बार फॉर्मेट हिल जाता है, तो इस चीज़ का मेक इंश्योर करना कि आप दोबारा पीडीएफ को ओपन करके देखो, ये नहीं कि कन्वर्ट करके आपने लीव कर दिया है। और पीडीएफ का नाम अपना नाम underscore C A articleship underscore, अगर आप पाँच छः जनरेट कर रहे हैं सीवी को, स्टैट्यूटरी ऑडिट, इंटरनल ऑडिट ऐसे, तो नाम भी मेंशन कर देना कि statutory audit, internal audit, direct tax, indirect tax, ताकि आपको बाद में आइडेंटिफिकेशन में ईजी रहे। जो आपको वैकेंसी दिखे आप उसमें वो resume लगा देना, इसी के साथ अपना resume बना सकते हैं। थैंक यू गाइस, अगर वीडियो को अच्छे लगे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Okay bye.